studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। बहुत दिनों से आपकी डिमांड आ रही थी कि अंडरवर्ल्ड के ऊपर एक और कहानी सुनाइए, एक और सीरीज लेकर आइए। तो आज आपके लिए लेकर आए हैं एक कहानी अंडरवर्ल्ड से ही रिलेटेड है। ये कहानी है JJ Hospital shootout की। मुंबई अंडरवर्ल्ड का अब तक का एक तरह से कहा जाए तो सबसे बड़ा शूटआउट, जिसमें 500 राउंड से ज़्यादा गोलियां फायर की गई एक हॉस्पिटल के वार्ड के अंदर। ये वो अटैक था जो Dawood Ibrahim ने दुबई से बैठकर भारत में करवाया था। जब वो यहाँ से मुंबई से दुबई भाग गया था, उसके बाद में भारत में ये जो अटैक था वो एक तरह से सबसे बड़ा अटैक उस समय हुआ कर, हुआ था। ये वो शूटआउट था जिसमें दाऊद का, जिस शूटआउट के बाद जो भारत के अंदर उसके पॉलिटिकल रिलेशंस थे, जो उसके नेताओं से, कैबिनेट मंत्रियों से, मेयर से, एमएलए से संबंध थे, वो उजागर हुए, वो सामने आए जनता के। और ये वही JJ Hospital shootout है जिसमें political, criminal, police nexus, security agencies और हॉस्पिटल की सिक्योरिटी के ऊपर कई सारे बड़े सवाल खड़े हुए। और सबसे बड़ा सवाल और सबसे बड़ी बात जो इसमें सामने निकल के आती है और ये सवाल उठता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ था कि अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood Ibrahim को एक हॉस्पिटल के ऊपर अटैक करवाना पड़ा, हॉस्पिटल में हमला करवाना पड़ा। तो ये सब कुछ आज आपको बताने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। शुरुआत करते हैं। ये शुरुआत होती है 1985 के बाद, 1985 के बाद। मुंबई अंडरवर्ल्ड में एक गैंग हुआ करता था, B R and A, Babu Resham, Rama Naik और अरुण गवली। इन तीनों का एक गैंग हुआ करता जिसको कहते थे बी आर ए गैंग। अब पहले ये जो लोग थे, ये तीनों, ये Dawood Ibrahim के साथ, डी कंपनी के साथ ही काम करते थे। लेकिन समय के साथ में आपसी मतभेद बढ़ते हैं और आपसी मतभेद बढ़ने के बाद में ये लोग अलग हो जाते हैं। हुआ ऐसा था कुछ कि जो रमा नायक था वो एक प्रॉपर्टी के चलते उसकी रंजिश होती है Dawood Ibrahim के साथ में, दाऊद गैंग के साथ में। बताया जाता है कि उस जमाने में रमा नायक करीबन 3.5 करोड़ की एक पूरी जमीन थी, एक प्लॉट था, वो उसको लेना चाहता था। और एक और दूसरी पार्टी थी जो उसी जमीन के ऊपर अपना हक दिखा रही थी। रमा नायक का ये प्लान था कि इस जमीन को लेने के बाद वो उस जमाने में 3.5 करोड़ की जमीन पर उस पर एक पूरी बिल्डिंग खड़ी करेगा, उसके बाद में उसमें फ्लैट निकालेगा, बिल्डिंग बनाएगा। लेकिन यहाँ पे Dawood Ibrahim इसमें बीच में आके इन दोनों पार्टीज के बीच में, क्योंकि जो दूसरी पार्टी थी वो दाऊद की भी करीबी थी और रमा नायक को भी दाऊद अच्छे से जानता था, जो दाऊद ने यहाँ पे आके बीच में समझौता कराया इन दोनों के। लेकिन ये जो समझौता हुआ था इससे रमा नायक खुश नहीं था। उसको ये था कि उसके साथ एक तरह से ज्यादती हुई है इसमें, और इसी के चलते रमा नायक की दाऊद के साथ में और डी कंपनी के साथ में अनबन हो जाती है और ये दुश्मनी एक तरह से इनकी चलती है यहाँ से। अब शुरुआती दौर में ये जो बी आर ए गैंग था, बाबू रेशम, रमा नायक और अरुण गवली, इन लोगों की शुरुआती दौर में डी कंपनी के साथ में कई सारे गैंग वॉर्स हुए। और ये सब चलते चलते डी कंपनी, क्योंकि अपना जिस तरह से दुबई में जाने के बाद मुंबई के अंदर दाऊद ने अपना काम चलाया था। तो 1987 और 1988 दाऊद इन दोनों को, इस पूरे गैंग को दो बहुत बड़े झटके देता है। 1987 में उसने Dawood Ibrahim ने बाबू रेशम को मरवाया और अगले ही साल 1988 में रमा नायक का मर्डर करा दिया। अब यहाँ पे ये पूरा बीआरए जो गैंग था ये खत्म हो गया एक तरह से, और सिर्फ इसमें अब एक शख्स बचा था, अरुण गवली। अरुण गवली का एक बड़ा भाई हुआ करता था, किशोर गवली, जिसे लोग पप्पा गवली के नाम से भी जानते थे। अब ये जो किशोर गवली था ये भी अंडरवर्ल्ड की दुनिया में ही था, ये भी एक तरह से इन्हीं सब चीज़ों में था अंडरवर्ल्ड में। लेकिन इन लोगों के दोनों के जाने के बाद में, बाबू रेशम और रमा नायक की हत्या के बाद, अरुण गवली ने अब अपने भाई के साथ में, पप्पा गवली के साथ में एक गैंग बनाया। उसके बाद में ये लोग इसी के साथ ही अपना सलाह मशवरा जो भी इनका रहता था वो सब करते थे और यही लोग गैंग चलाते थे। अब बताया यह जाता है कि क्योंकि दाऊद की जो दुश्मनी थी वो अरुण गवली के साथ अब हो चुकी थी, दोनों के गैंग के बीच में लगातार गैंग वॉर भी चलता था। तो बताते हैं कि अरुण गवली इस बीच में लगातार, वो ऐसा शख्स था जो अपना, जो उनका एरिया हुआ करता था दगड़ी चौल मुंबई में, तो दगड़ी चौल से वो कभी बाहर ज़्यादा निकला नहीं। वो जब भी वहाँ पे रहता था वो अपने ही एरिया में अरुण गवली रहता था। लेकिन वहीं जो उसका बड़ा भाई था पप्पा गवली, किशोर गवली, तो वो जो उसके बारे में बताते हैं कि वो बेहचक सड़कों पे घूमना और खुले में कभी भी निकल जाना ऐसे, तो वो ये सब उसमें वो कभी भी डर के नहीं रहता था एक तरह से। और ऐसा बताया जाता है कि वो बेहिचक सड़कों पे घूमता था, निकल जाता था। जबकि इस समय दाऊद गैंग के साथ में इन लोगों का जो एक तरह से गैंग वॉर कहा जाए वो भी चल रहा था, लड़ाई चल रही थी। 22 जनवरी 1990 का दिन आता है। 22 जनवरी 1990 को पप्पा गवली, अरुण गवली का जो बड़ा भाई था, वो माहिम में, मुंबई के माहिम में शीतला माता मंदिर के बाहर था। वहां पे वो खड़ा हुआ था और अचानक से वहां पे एक आदमी पहुंचता है। ये आदमी जो था ये एक नया नया भर्ती हुआ, एक ज्वाइन हुआ शख्स था जिसे डी कंपनी ने हाल ही में रखा हुआ था। इसे ये काम दिया गया था कि अरुण गवली के बड़े भाई को तुम्हें मारना है, खत्म करके आना है। तो अरुण गवली का जो बड़ा भाई पप्पा गवली यहाँ पे शीतला माता मंदिर के बाहर जो खड़ा हुआ था माहिम में, ये शख्स वहां पे पहुंचता है और उस पर अंधाधुंध फायरिंग करना शुरू कर देता है। पप्पा गवली की इसमें मौत हो जाती है इस फायरिंग में। अब यहाँ से जब अरुण गवली के बड़े भाई की मौत होती है तो गवली यहाँ पे पूरी तरह से एक तरह से कहिए कि अकेला पड़ गया। और इसके बाद में उसके अंदर जो वो फिराक में था लगातार, वो ये था कि अब वो बदला लेना चाहता था अपने भाई की मौत का, बाबू रेशम की, जो उसके पुराने साथी थे रमा नायक, बाबू रेशम, उन दोनों की मौत का भी। तो वो दाऊद से लगातार बदला लेने के फिराक में था और उसका भी ये उद्देश्य बन गया था एक तरह से जो अंडरवर्ल्ड में लगातार चला आता है कि आंख के बदले आंख, और अगर आपने भाई को मारा है तो आपके भी भाई को मारा जाएगा। इस तरह का जो एक पूरा रिवाज कहें चला आता है अंडरवर्ल्ड में, इसी के तहत अब यहाँ पे अरुण गवली ये चाहता था कि अब वो किसी दाऊद के जो किसी भाई को निशाना बनाए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोग जो इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और आईएएस बनना आपका लक्ष्य है, इस एग्जाम को क्रैक करना आपका लक्ष्य है, तो यहाँ पे भारत का बेस्ट अफोर्डेबल एजुकेशन प्लेटफॉर्म जो कम दाम में आपको अच्छे से अच्छी पढ़ाई यहाँ पे करवा रहा है, study IQ. Study IQ यहाँ पर आपके लेकर आया एक programme P to I, prelims to interview इस प्रोग्राम का नाम है। यहाँ पर आपको प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है और यहाँ पर आपको दो बैचेस मिल जाते हैं, एक मॉर्निंग बैच है, एक इवनिंग बैच है। आप इन दोनों बैचेस में से अपनी सहूलियत के हिसाब से किसी एक बैच में एडमिशन ले सकते हैं। और नीचे जो आपको कोड दिख रहा होगा एक वीजे लाइव, इस कोड को लगाते ही यहाँ पर आपको जो पैंसठ हज़ार का कोर्स है वो तीस हज़ार रुपये मिल जाता है। पैंसठ हज़ार का कोर्स आपको twenty nine thousand nine hundred ninety nine में मिल जाएगा। इसी के साथ अपना एक आप बहुत बड़ा स्टेप लेंगे इस तैयारी को मजबूत करने के लिए और एक बहुत बड़े डिस्काउंट के साथ में आप अपनी तैयारी को यहाँ पे मजबूत करेंगे। तो ये कोर्स लीजिए, अपना कोड लगाइए ये वाला, और इसके बाद इस तैयारी को अपनी मजबूत करिए। धन्यवाद। तो शुरू करते हैं अपने आगे की कहानी। अरुण गवली क्योंकि यहाँ पे उसके भाई की मौत का, अपने साथियों की मौत का यहाँ पे दाऊद से बदला लेना चाहता था और वो दाऊद के किसी भाई को ही मारना चाहता था यहाँ पर। तो अब यहाँ पे हुआ क्या कि दाऊद के जितने भी भाई थे वो बाहर थे, वो दुबई में रहते थे और एक अकेला उसका जो भाई था जो यहाँ पे रहता था Dawood Ibrahim का मुंबई के अंदर, इकबाल कास्कर, वो उस समय बताते हैं कि पाक मोडिया स्ट्रीट में रहता था। और पाक मोडिया स्ट्रीट वो इलाका है, उस समय बताया जाता है कि एक तरह से वो दाऊद का किला था। वहाँ पे इतने सारे उसके लोग रहते थे, इकबाल कास्कर की सुरक्षा में भी इतने लोग रहते थे कि अरुण गवली के लिए उसको मारना उस समय पे बहुत ज़्यादा मुश्किल का काम था। लेकिन इस बीच अरुण गवली ने जितने लोग उसकी भाई की, पप्पा गवली की हत्या में शामिल थे, उन सबको एक एक करके ठिकाने लगाना शुरू किया, उन सबको मारना शुरू किया। एक मेन बंदा था मनोज कुलकर्णी, उसको भी इसने इसमें मारा अरुण गवली ने, और बहुत ही ड्रामेटिक तरीके से एक बहुत ही फिल्मी सीन बना के मनोज कुलकर्णी की यहाँ पे हत्या की गई थी। बताया जाता है कि मनोज कुलकर्णी की जो बहन थी उसकी शादी थी और वहाँ पे वो पहुँचा हुआ था और वहाँ पे अरुण गवली के लोग पुलिस के गेटअप में जाते हैं, पुलिस का भेष बनाकर, और पुलिस के गेटअप में जाके वहाँ से उसको निकाल के लाते हैं कि आपकी जान को यहाँ पर खतरा है, आपको दूसरी जगह ले जाना है। और वो उनके साथ में आ भी जाता है और उसके बाद में वो आते हैं, उसको डगड़ी चौल में लेकर आते हैं अरुण गवली की, जहाँ पे पूरा उसका राज चलता था एक तरह से, और वहाँ पे फिर उसको मारा जाता है। तो ये सब चीज़ें बहुत ही फिल्मी तरह से इसने की थी। लेकिन एक मेन बंदे को भी मारने के बाद में जो इसके भाई की मौत में इन्वॉल्व था, अरुण गवली की, अरुण गवली यहाँ पे अभी बदला लेना उसका पूरा नहीं हुआ था। वो चाहता था कि दाऊद के किसी क्लोज को, किसी ऐसे शख्स को मारे जो बहुत ही उससे करीबी हो।
इसी के चलते अरुण गवली ने यहाँ पे अंडरवर्ल्ड की एक, कहते हैं कि सुलह होती है इनविजिबल इनविजिबल अंडरवर्ल्ड की यहाँ पे आ, लोगों के बीच में, और वो ये होती है कि आप किसी की फैमिली के ऊपर अटैक नहीं करेंगे, आप एक दूसरे से लड़ेंगे, एक दूसरे को मारेंगे, लेकिन आप किसी की फैमिली पे, माँ बाप, भाई बहन, इन लोगों के ऊपर अटैक नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पे गवली ये सुलह तोड़ने वाला था। गवली ने दाऊद की जो सबसे प्यारी बहन थी, जो उसके बेहद ज़्यादा करीबी थी, हसीना पारकर, उसके पति इब्राहिम पारकर को उसे टारगेट किया। यहाँ पे अब अरुण गवली ने इब्राहिम पारकर को टारगेट किया। पारकर जो था वो जूनियर फिल्म आर्टिस्ट था और एक तरह से कहा जाए एक आर्टिस्ट था, एक कलाकार था, और अपना ये जो नागपाड़ा में अपना एक होटल चलाता था, उस होटल का नाम था कादरी होटल। तो ये वहाँ पे वो अपना होटल चलाता था। अरुण गवली ने कई महीनों तक इसकी रेकी कराई, देखा कि किस किस के साथ में घूमता है, कहाँ कहाँ जाता है, कौन लोग इसके आसपास रहते हैं, सुरक्षा में कितने लोग क्या रहते हैं, ये सब देखा। इसके बाद में अरुण गवली को ये भी पता था कि शादी के बाद में हसीना पारकर अब पाकमोडिया स्ट्रीट में नहीं रहती थी, जहाँ पे पूरा दाऊद का किला था, अब वो डोंगरी में रहती थी। नागपाड़ा में उसके जो पति थे इब्राहिम पारकर, उनका ऑफिस था। तो यहाँ पे अब ये लोग क्या करते हैं कि अरुण गवली गैंग ने इब्राहिम पारकर को यहाँ पे निशाना बनाया और 26 जुलाई 1992, 1992 26 जुलाई का दिन था। इब्राहिम पारकर अपने जो ड्राइवर थे उनके सलीम, आ, उनका नाम था कि आ, सलीम पटेल, सलीम पटेल के साथ में इब्राहिम पारकर यहाँ पे अपने होटल के बाहर ही खड़े हुए थे। शाम का समय था और अरुण गवली के चार लोग यहाँ पे आते हैं, अंधाधुंध फायरिंग करते हैं सलीम पटेल के ऊपर और इब्राहिम पारकर के ऊपर, और इस पूरी फायरिंग में इब्राहिम पारकर की यहाँ पे मौत हो जाती है। आसपास जितने भी लोग थे उन्होंने इन चारों में से दो लोगों को पकड़ लिया, जो दो शूटर्स थे अरुण गवली गैंग के। इन दोनों को पकड़कर आसपास के लोगों ने बुरी तरह मारा, इनको बहुत ज़्यादा इतना मारा कि मान लीजिए कि ये अधमरी इनकी स्थिति हो गई थी उस समय, बहुत ज़्यादा इनको पब्लिक ने वहाँ पे पीटा था। ये दोनों जो शूटर्स थे अरुण गवली गैंग के, इनका नाम था, एक था शैलेश हल्दनकर और दूसरा था विपिन शेरे। अब इन दोनों को पब्लिक ने मारा, सरेआम लगातार इनको मारा जा रहा था, लेकिन यहाँ पे पुलिस पहुंचती है और पुलिस इन दोनों को लेकर पब्लिक से बचाकर JJ Hospital ले जाती है और JJ Hospital में इन दोनों को एडमिट करवा दिया जाता है। इसके बाद में पुलिस ने अपने आगे की कार्रवाई की, इन दोनों से पूछताछ भी हुई, एफआईआर रजिस्टर की गई, मामला दर्ज हुआ। लेकिन अपने बहनोई की मौत की खबर जब दाऊद ने सुनी है तो बताया जाता है कि वो कई दिनों तक सो नहीं पाया था, कई दिनों तक वो सोया ही नहीं, और उसने अपने सारे लोगों को ये एक ऑर्डर दे दिया था कि जब तक ये जो कातिल है इब्राहिम पारकर के, इनको पकड़ा नहीं जाएगा, इनको मारा नहीं जाएगा, इन्हें सज़ा नहीं दी जाएगी, तब तक कोई भी चैन से नहीं बैठेगा। और वो ये सोच नहीं सकता था कभी कि अरुण गवली कुछ ऐसा करेगा, क्योंकि इब्राहिम पारकर जो था उसका दाऊद के गैंग से कोई लेना देना ही नहीं था। उसका एक तरह से कहा जाए कि उसका अंडरवर्ल्ड से कोई लेना देना नहीं था। और ऐसा करने के बाद में एक तरह से बताते हैं कि ये एक वो अटैक था जिसने दाऊद को पूरी तरह से हिला दिया था। तो अब यहाँ पर जो मौका था बदला लेने का वो Dawood Ibrahim का था। वो चाहता था अरुण गवली से और इन शूटर्स से जिन्होंने उसके बहनोई को मारा है उनसे बदला लेने का। तो उस समय क्योंकि छोटा राजन जो था वो दुबई में दाऊद के साथ ही था, दाऊद के साथ ही काम कर रहा था। और सारे के सारे बता, हमने आपको बताया अपने पिछले एपिसोड में भी कि सारे के सारे उसके काम जो थे दाऊद के वो वही हैंडल करता था। तो यहाँ पे छोटा राजन से दाऊद को पता चलता है कि ये जो दो शूटर्स हैं जिन्हें पकड़ा गया था, ये दोनों के दोनों JJ Hospital में इस समय एडमिट है। अब JJ Hospital एक ऐसा और इतना बड़ा हॉस्पिटल जिसके एरिया के हिसाब से अगर आपको बताया जाए तो JJ Hospital जिस जगह पे है, बताया जाता है कि वहाँ से थोड़ी दूरी पर ही Dawood Ibrahim का घर था। उस समय जो पाकमोडिया स्ट्रीट और ये सब जो एरिया है, Dawood Ibrahim का वहाँ पे घर हुआ करता था। उसके थोड़ी दूर आगे जाइए तो अरुण गवली का पूरा एरिया है, दगड़ी चौल वाला। इसके बाद थोड़ी दूर पे रोड के उस पार देखेंगे तो हाजी मस्तान जो बहुत बड़ा डॉन हुआ करता था अंडरवर्ल्ड का, उसका घर था। वहां से सौ गज की दूरी पे करीम लाला का ऑफिस था। और रोड के एक साइड डोंगरी पुलिस स्टेशन, दूसरी साइड नागपाड़ा पुलिस स्टेशन। ये पूरा जो एरिया है ये आपको JJ Hospital की लोकेशन बताई जा रही है, यहाँ पे इसके आसपास इतनी सारी जगह हैं, इतनी सारी चीज़ें हैं। साथ में उस समय का कुछ ही दूरी पर एडिशनल कमिश्नर का रीजनल ऑफिस भी हुआ करता था। तो ये एक ऐसा एरिया था जो बहुत ही ज़्यादा कहा जाए कि सेंसिटिव एरिया था, जहाँ पे पुलिस वालों का भी पुलिस स्टेशन भी थे, जहाँ पे गैंगस्टर्स के भी ऑफिस और दफ्तर और घर हुआ करते थे। और ये JJ Hospital Mumbai का सबसे बड़ा सरकारी हॉस्पिटल, तो यहाँ इन लोगों को अब हमला करना था। ये पूरी प्लानिंग ये लोग कर रहे थे। Dawood Ibrahim ने अब इसका काम इस समय बताया जाता है कि Dawood Ibrahim क्योंकि सारे अपने बड़े काम छोटा राजन को देता था, लेकिन ये पहली बार हो रहा था कि Dawood Ibrahim ने अपना ये जो पूरा काम था वो छोटा राजन को ना देते हुए इस बार छोटा शकील को और सौत्या को दिया। ये ऐसा क्यों हुआ है ये हम आपको अपने एक एपिसोड में Chhota Rajan the man who made D company उसमें बता चुके हैं क्यों ये सब पूरा इनके बीच में राइवलरी हुई थी छोटा राजन और दाऊद के बीच में। तो इस बार हुआ ये कि Dawood Ibrahim ने अपना ये जो काम था वो छोटा राजन को ना देते हुए छोटा शकील और सौत्या को दिया।
और इसी के साथ में JJ hospital, Jamshed ji Jeejeebhoy hospital, जिसे मशहूर था जो JJ Hospital के नाम से, लगभग 20 एकड़ में फैला हुआ हॉस्पिटल, करीबन 45 उसमें 45 से ज़्यादा वार्ड थे, डेढ़ हज़ार से ज़्यादा बेड थे और करीबन हर साल 5 लाख मरीजों का इलाज होता था। तो एक ऐसा इतना बड़ा हॉस्पिटल जिस पर इन लोगों को अटैक करना था, दाऊद ने यहाँ से हामी भरी और इसी के साथ में छोटा शकील और सौत्या ने पूरा इस अटैक की प्लानिंग करना शुरू कर दिया। और इस अटैक के लिए इस बार इन लोगों ने यूपी से, उत्तर प्रदेश से शूटर्स को बुलवाया था। कई उसमें महाराष्ट्र के शूटर्स भी थे। यूपी से ब्रजेश सिंह को, एक बहुत ही खतरनाक गैंगस्टर, उसे इसके लिए बुलवाया जाता है इस अटैक के लिए। और महाराष्ट्र के उस समय के मुंबई के, मुंबई अंडरवर्ल्ड के दो सबसे ज़्यादा एक तरह से कहा जाए सटीक निशानेबाज, दो ऐसे शार्प शूटर्स जिनका बहुत बड़ा नाम था उस समय पर मुंबई अंडरवर्ल्ड के अंदर, बच्ची पांडे और सुभाष सिंह, सिंह ठाकुर। सुभाष सिंह ठाकुर और बच्ची पांडे, इन दोनों को भी इस अटैक के लिए यहाँ से बुलवा लिया गया था। इसके साथ ही हथियार आप देखिए किस तरह के थे। हथियारों में नाइन एम एम की जो स्टार पिस्टल होती है वो थी, कार्बाइंस थी, ठीक है, इसके साथ आपकी पॉइंट थ्री टू जो रिवॉल्वर होती है वो थी, और एक सबसे बड़ा हथियार कलाशनिकोव ए के फोर्टी सेवन राइफल। ये पहली बार हो रहा था जब किसी अटैक में इतने बड़े लेवल पे जिस अटैक को करना था उसमें मुंबई अंडरवर्ल्ड के अंदर और मुंबई के अंदर ए के फोर्टी सेवन राइफल का यूज होने वाला था। यहाँ पे ये लोग पूरी प्लानिंग इसकी करते हैं, छोटा शकील और हाँ सौत्या, और इस पूरी प्लानिंग से इस बार छोटा राजन को पूरी तरह से दूर रखा गया था, उसको बिल्कुल भी इसमें इन्वॉल्व ही नहीं किया गया था। ये प्लानिंग इतनी ज़्यादा हड़बड़ी में हुई थी क्योंकि दाऊद से इन लोगों ने जब ये काम लिया था तो ये कहा था कि हम जल्दी से जल्दी इन इस हॉस्पिटल में घुसकर इन दोनों को मार देंगे। तो यहाँ पे इसकी इतनी ज़्यादा जल्दीबाजी में और हड़बड़ी में इसकी पूरी प्लानिंग होती है कि जिस दिन ये अटैक करना था इन लोगों को ये पता ही नहीं था कि ये जो दोनों शूटर्स हैं अरुण गवली गैंग के, ये उस हॉस्पिटल के किस वार्ड में एडमिट हैं और वहाँ पे पुलिस का बंदोबस्त कैसा है। ये सब चीज़ें इन लोगों को उस दिन तक नहीं पता थी जब ये शूट, ये जो शूट आउट था ये होना था, ये हमला जब करने वाले थे, तो इतनी हड़बड़ी में इसकी पूरी प्लानिंग की गई थी। तो अब ये दिन डिसाइड होता है 12 सितंबर उन्नीस सौ बानवे, जब ये लोग इसमें शूट आउट करने वाले थे, हमला करने वाले थे हॉस्पिटल के अंदर, JJ Hospital में। और यहाँ पर इन लोगों को ये अभी तक पता नहीं था कि किस वार्ड में कहाँ पे हैं ये लोग, पुलिस का कैसा बंदोबस्त है। तो एंड मौके पर ये पूरा प्लान किया गया कि अब कैसे यहाँ पे पता किया जाए। इसके लिए इन लोगों ने एक कपल को, एक लड़का और एक लड़की, एक नौजवान लड़का एक नौजवान लड़की को इस हॉस्पिटल के अंदर भेजा। रात के करीबन डेढ़ बजे के आसपास ये दोनों इस हॉस्पिटल के अंदर जाते हैं और ये दोनों को इनको बताया गया था कि पता करके आना है पूरा कि कहाँ पे ये लोग हैं, ये जो दोनों एडमिट हैं शूटर्स अरुण गवली गैंग के। अब ये दोनों यहाँ पे हॉस्पिटल के अंदर डेढ़ बजे रात के घुसते हैं और करीबन पूरा एक घंटा ये लोग अपनी रैकी में लेते हैं, उस हॉस्पिटल में पूरा घूमे और इसके बाद एक घंटे बाद करीबन ढाई बजे आके इन्होंने शूटर्स को, Dawood Ibrahim गैंग के, इन लोगों को बताया है ये कि हॉस्पिटल के वार्ड नंबर अठारह में, जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग के वार्ड नंबर अठारह में ये शूटर्स दोनों वहाँ पे एडमिट हैं और उसमें एक पुलिस वाला है वहाँ पे और चार कांस्टेबल हैं। ये सब चीज़ें ये लोग बताते हैं आके दोनों, जो कपल एक गया था अंदर, कपल को इसलिए भेजा था क्योंकि जिससे शक ना हो। लेकिन अब यहाँ पे एक कपल जो गया था अंदर वो एक गलती कर चुका था और ये गलती ये थी कि इन लोगों ने ये तो देख लिया कि कहाँ पे पुलिस वाले बैठे हैं, किस वार्ड में बैठे हैं, लेकिन उन्होंने ये नहीं देखा कि वहाँ पे सिर्फ जो शैलेश हल्दनकर था सिर्फ वो एडमिट था। विपिन शेरे को उसी दिन सुबह एक दूसरे वार्ड में, वार्ड नंबर छः में शिफ्ट किया गया था। तो अब ये लोग यहाँ पे आते हैं और जब ढाई बजे इन लोगों ने दाऊद के शूटर्स को ये सब बातें बताई हैं कि ये लोग इस तरह से वहाँ पे एडमिट हैं वार्ड नंबर अठारह में, तो करीब लगभग एक घंटे बाद ही आधी रात को, रात के साढ़े तीन बजे Dawood Ibrahim गैंग के दस शूटर्स, करीबन नौ से दस शूटर्स JJ Hospital के अंदर घुसते हैं और ताबड़तोड़ गोलियां चलाना शुरू कर देते हैं। इन शूटर्स में सुभाष ठाकुर भी था, सौत्या था, बच्ची पांडे था, ब्रजेश सिंह था, आ, आपका जो विजय प्रधान, ये सब, ये सारे के सारे बड़े बड़े नाम जो उस समय के शार्प शूटर्स में हुआ करते, ये सब के सब शामिल थे। इतने बड़े लोगों को, इतने बड़े शार्प शूटर्स को लेकर ये अटैक किया जा रहा था और इनके पास वेपन्स जो थे आपको बता ही दिए, ए के फोर्टी सेवन राइफल तक इन, तक इनके पास में वहाँ पे थी। वार्ड नंबर अठारह के अंदर जैसे ही ये लोग एंटर करते हैं, ये लोग ताबड़तोड़ गोलियां वहाँ पे बिना देखे अंधाधुंध चलाना शुरू करते हैं और कुछ ही समय में एक मिनट के अंदर ही इनको ये दिख जाता है कि शैलेश हल्दनकर जो था उसके जिस्म को बुरी तरह से इन लोगों ने छलनी, छलनी कर दिया था, उसको बहुत सारी गोलियां वहाँ पे लग चुकी थी, वो अपने बेड पर वहाँ पड़ा हुआ था। साथ में जो पुलिस ऑफिसर वहाँ पे तैनात थे, जो चार कांस्टेबल थे, पुलिस ऑफिसर ने काउच के पीछे छुप के उस वार्ड के अंदर ही वहाँ से अपनी सर्विस रिवॉल्वर से गोलियां चलाना शुरू की। जो कांस्टेबल थे उनने अपनी थ्री नॉट थ्री राइफल से, सरकारी राइफल से, उससे गोलियां इन पर चलाना, जवाबी फायरिंग करना शुरू किया। अब ये सब जवाबी फायरिंग ये पुलिस वाले हमारे कर रहे थे मुंबई पुलिस के, लेकिन ए के फोर्टी सेवन के आगे थ्री नॉट थ्री राइफल सरकारी कैसे टिक सकती है एक ये प्रैक्टिकली एक तरह से कहा जाए कि पॉसिबल उस तरह से नहीं है। तो यहाँ पे सुभाष ठाकुर और सौत्या जो वहाँ पे लगातार गोलियां चला रहे थे, इन लोगों ने देखा कि शैलेश हल्दनकर को तो यहाँ पे मार दिया है, लेकिन विपिन शेरे कहाँ है, दूसरा जो शूटर था जो एडमिट था अरुण गवली गैंग का, वो कहाँ है? तो उसको यहाँ पे ये लोग लगातार ढूंढना शुरू करते हैं। लेकिन जो हमारे पुलिस वालों ने जो लगातार फायरिंग कर रहे थे इनके ऊपर, इनको जवाबी फायरिंग कर रहे थे इन पर, उन लोगों को उनकी फायरिंग देखते हुए सौत्या ने सुभाष ठाकुर को इशारा किया कि वापस निकलना चाहिए यहाँ से, और ए के फोर्टी सेवन का बस देते हुए तेजी से ए के फोर्टी सेवन चलाते हुए पुलिस वालों की तरफ ये लोग वहां से भाग जाते हैं। <clears throat> करीबन पांच से सात मिनट की ये फायरिंग हुई थी। आप ये सोचिए कि दस से ग्यारह लोग घुसे हैं एक वार्ड के अंदर हॉस्पिटल के, पांच से सात मिनट की इन्होंने फायरिंग वहां पे की है, और उस पांच से सात मिनट के फायरिंग में करीबन पांच सौ से ज्यादा राउंड गोलियां वहां पे फायर की गई थी उस हॉस्पिटल के वार्ड के अंदर। पुलिस वाले, मरीज, मरीजों के रिश्तेदार, नर्स, तमाम लोग वहां पे घायल होते हैं और कई लोगों की वहां पे जानें गई। और इसके बाद में जो जिसको ये लोग मारने आए थे, जिन दो लोगों को, उनमें से भी सिर्फ एक ही शख्स शैलेश हल्दनकर को ये लोग यहाँ पे मार पाए थे। ये वो अटैक था जिसने पूरी मुंबई को दहला दिया था। मतलब ये बताया जाता है कि मुंबई के जो JJ Hospital के लोग हैं वो आज भी जब इसको याद करते हैं तो यहाँ पे वो सहम जाते हैं इससे, क्योंकि जिस तरह से पाँच सौ राउंड गोलियां एक हॉस्पिटल के वार्ड के अंदर फायर की गई थी, ये उस समय का सबसे बड़ा अटैक था। और वो अटैक था जो दाऊद ने दुबई से बैठकर भारत में कराया था। इस पूरे अटैक के बाद में Dawood Ibrahim के भारत के अंदर पॉलिटिकल रिलेशन सामने आए, उसके कैसे मंत्रियों के साथ में संपर्क थे। ये बताया गया यहाँ पे कि इस अटैक के बाद जो इसका मेन मास्टरमाइंड था सौत्या, उसने फरार होने के लिए, भागने के लिए एक लाल बत्ती की गाड़ी का यूज़ किया था, एक लाल बत्ती की गाड़ी का इस्तेमाल किया था। और ये लाल बत्ती की गाड़ी उस समय के मुंबई के एक मेयर की थी। इसके बाद में एक कैबिनेट मिनिस्टर का नाम सामने आता है, कल्पनाथ मिश, आ, कल्पनाथ राय। बताया गया कि कल्पनाथ राय के जो भतीजे थे वीरेंद्र राय, उन्होंने और एक उल्हासनगर के एमएलए ने मुंबई के, आ, पप्पू कलानी, इन दोनों का नाम सामने आता है कि इन लोगों ने लॉजिस्टिक सपोर्ट दिया था ये जो इतने भी शूटर्स थे Dawood Ibrahim गैंग के, उनको मुंबई के अंदर उस समय। साथ में JJ Hospital shootout के तार मुंबई से निकल के, महाराष्ट्र से निकल के उत्तर प्रदेश तक पहुंचते हैं, यूपी में जाके जुड़ते हैं, यूपी के मंत्रियों का नाम सामने आता है। ये वही शूट आउट है जिसमें बृजभूषण शरण सिंह का नाम सामने आया। ये बताया गया कि ऐसे आरोप लगे बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर कि उन्होंने ये जो शूटर्स थे इनको नेपाल भगाने में अपनी खुद की जीप दी थी, उस जीप का इस्तेमाल करके ये लोग भागे थे नेपाल भारत से। तो ये सब आरोप लगते हैं, बाद में ये आरोप उनके ऊपर से हटाए भी जाते हैं। लेकिन आप ये देखिए कि राजनेताओं का नाम आने के बाद ये जो JJ Hospital shootout की पूरी इन्वेस्ट, इन्वेस्टिगेशन थी, करीबन इसमें आठ साल लग गए। आठ साल बाद ये मामला मुकदमा बन पाया।
आठ साल के बाद ये मामला जब मुकदमा बनता है, इसके बाद में कोर्ट में पहुंचता है, करीब इकतालीस लोगों को उस समय समन किया गया था, इकतालीस लोगों को आरोपी बनाया गया था, लेकिन सिर्फ इकतालीस में से सिर्फ नौ ऐसे लोग थे जिन्हें कोर्ट में लाया जा सका। तो ये उस तरह का एक शूट आउट था जिसमें Dawood Ibrahim के अंडरवर्ल्ड डॉन के भारत के अंदर बड़े-बड़े मंत्रियों से, नेताओं से, एमएलए से रिलेशन सामने आते हैं। तो ये थी कहानी JJ Hospital shootout की। आप लोगों ने कई सारे शूटआउट्स के बारे में कहानियाँ सुनी हैं, आपने लोखंडवाला का, माया डोलस का शूटआउट सुना है, वडाला का, मनिया सुर्वे का शूटआउट सुना है, लेकिन ये ऐसी कहानी है और ये ऐसा शूटआउट है जिसे सबसे बड़ा शूटआउट कहा जा सकता है, क्योंकि ये उस समय का और अभी तक का ऐसा कभी इस तरह का केस नहीं हुआ है कि जब Dawood Ibrahim ने बाहर से बैठकर हमारे देश में, भारत में इतना बड़ा एक अटैक कराया हो जिसमें पाँच सौ से ज़्यादा राउंड गोलियां एक सरकारी हॉस्पिटल के एक वार्ड के अंदर चलाई गई हो। ये वो शूट आउट है जिसमें दाऊद के पॉलिटिकल रिलेशन सामने आए। और ये जो नेक्सस होता है दोस्तों, पॉलिटिकल पुलिस क्रिमिनल नेक्सस, जिसमें पॉलिटिक्स, पुलिस, एडमिनिस्ट्रेशन और क्रिमिनल जो आपके अंडरवर्ल्ड होते हैं, इनका रिलेशन बताया जाता है, ये लोग किस तरह से काम करते हैं। ये बड़े-बड़े अधिकारी, बड़े-बड़े मीडिया पर्सनल, हाँ, जो मीडिया पर्सन होते हैं, वो भी बताते हैं कि ये सब चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं और ये इस तरह से एक साथ काम करते हैं। तो ये थी आज की कहानी JJ Hospital shootout की। आप अपने और भी टॉपिक्स हमें कमेंट सेक्शन में इस वीडियो को बता सकते हैं। साथ ही जो हमारी अभी तक की सीरीज़ है, ये जो हमारी playlist है, इसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। करीबन अब तक पैंतीस एपिसोड हमारे हो चुके हैं। हम कई सारे भारत की जो खुफिया ऑपरेशंस हैं, जो मिशंस रहे हैं, भारत के जितने भी सेंसिटिव केसेस हैं, कॉन्स्पिरेसीज हैं, इन सब के ऊपर आपके लिए वीडियोस लेकर आते रहते हैं और आपकी फरमाइशों के, आपकी डिमांडिंग जो वीडियोस होते हैं उन पर भी वीडियोस लेकर आते हैं। तो आप और भी अपने वीडियोस हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नीचे आपको जो लिंक दिखेगा डिस्क्रिप्शन में playlist का, उस पर जाके और भी आप एपिसोड देख सकते हैं। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।